जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सितंबर माह के दूसरे सप्ताह के बारे में, यानी 8 सितंबर से 14 सितंबर 2023 के dhanu rashifal के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह कैसा रहेगा, इस सप्ताह में कौन ग्रह कहां स्थित होगा और किस भाव पर दृष्टि डालेगा, ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। बात करें ग्रहों की स्थिति के बारे में तो मंगलदेव कन्या राशि में विराजमान है, जो कि आपके दसम भाव में सक्रिय अवस्था में है और मंगल आपके पांचवें और बारहवें भाव के स्वामी हैं। तो ऐसे में मंगल की स्थिति आपके पेशेवर जीवन में कई महत्वपूर्ण बदलाव लेकर आएगी। व्यापार व्यवसाय के लिए कुछ यात्राओं पर जाना होगा और छात्रों के लिए यह समय बेहद अनुकूल होगा। जो लोग रोजगार की तलाश कर रहे हैं यानी नौकरी की तलाश में हैं, उनके सपने पूरे होंगे, तलाश पूरी होगी और रोजगार के नए अवसर मिलेंगे। साथ ही यह समय प्रेम संबंधों के लिए भी काफी अच्छा साबित होगा। मंगल यहां दसवें भाव से लग्न यानी पहले भाव, चौथे भाव और पांचवें भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो मंगल की यह स्थिति कारोबार के लिहाज से काफी अनुकूल साबित होगी। आपके अंदर ऊर्जा का स्तर उच्च होगा, साथ ही आत्मविश्वास कूट कूट कर भरा होगा, साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी, यानी आपके अंदर एनर्जी पूरी होगी। जिस कार्य को करेंगे पूरे जोश और जुनून के साथ करेंगे। मंगल की स्थिति यहां आपको माता की ओर से पूरा सहयोग देगी। पांचवें भाव पर मंगल की आठवीं दृष्टि कन्या राशि के हिसाब से काफी अच्छी साबित होगी, लेकिन यहां मंगल आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करेंगे, तो ऐसे में स्वास्थ्य पर ध्यान रखना होगा। बुधदेव सिंह राशि में वक्री अवस्था में है, जो कि आपके भाग्य भाव यानी नवम भाव में सक्रिय अवस्था में है और बुध आपके सातवें और दसवें भाव के स्वामी हैं। तो ऐसे में जो लोग साझेदारी में काम कर रहे हैं उन्हें अपने साझेदार से सभी बातों को स्पष्ट करके चलना होगा, अन्यथा किसी गलतफहमी से आपके मतभेद हो सकते हैं। साथ ही इस दौरान यदि कुछ नया शुरू करने की योजना बना रहे हैं तो अभी इसे कुछ समय के लिए टाल दें।
साथ ही यहां बुध का वक्री होना आपके वैवाहिक जीवन को भी प्रभावित करेगा। ऐसे में पार्टनर की सेहत का विशेष ध्यान रखना होगा और अपने शब्दों का सोच विचार के इस्तेमाल करना होगा। बुध जो कि संचार कौशल के कारक हैं, वाणी के कारक हैं, ऐसे में आपकी वाणी को प्रभावित करेंगे, जिसका गलत अर्थ निकाला जा सकता है, जिससे विवाद पैदा हो सकता है। तो ऐसे में सोच समझकर शब्दों का इस्तेमाल करें। देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में वक्री अवस्था में है, जो कि आपके पंचम भाव में विराजमान है और आपकी ही राशि के स्वामी हैं और चौथे भाव के स्वामी हैं, यानी लग्न भाव के और चौथे भाव के। तो ऐसे में वक्री गुरु आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करेगा। कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारियां आपको मिल सकती हैं। कार्य का दबाव ज्यादा होगा, जिससे मानसिक रूप से कई बार परेशान हो सकते हैं। आपको इस दौरान कुछ नए मौके भी मिलेंगे और जिन्हें संतान पाने में कोई रुकावट या स्वास्थ्य समस्याएं आ रही हैं तो उन समस्याओं का समाधान आपको मिलेगा। प्रेम संबंधों को लेकर गंभीर रहना होगा, क्योंकि प्रेम जीवन में कुछ समस्याएं आ सकती हैं। प्रेम और सुख के कारक ग्रह शुक्रदेव कर्क राशि में मार्गी हो चुके हैं, जो कि आपके अष्टम भाव में सक्रिय अवस्था में है। शुक्र आपके छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं, तो ऐसे में धन कमाने के एक से अधिक स्रोत आपको मिलेंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति काफी मजबूत होगी। इस दौरान आपका झुकाव आध्यात्मिक गतिविधियों की ओर होगा। यदि आप कोई खुद का व्यापार या व्यवसाय कर रहे हैं तो इस दौरान अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। प्रतिद्वंदियों से कड़ी टक्कर भी मिलेगी, लेकिन ऐसे में आप उन चुनौतियों को पार पाने में सक्षम होंगे। कुल मिलाकर व्यवसाय अच्छा रहेगा, अच्छे लाभ प्राप्त होंगे और पारिवारिक दृष्टि से समय आपके लिए अच्छा साबित होगा। आपसी रिश्ते अच्छे होंगे। कर्मफलदाता शनिदेव कुंभ राशि में वक्री अवस्था में है, आपके तृतीय भाव में है। यहां शनि आपके लिए एक शुभ ग्रह है। यहां भाई बहनों का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। किसी यात्रा पर जाने के योग बनेंगे, पराक्रम में वृद्धि होगी। साथ ही भाग्य का भी पूरा पूरा साथ मिलेगा। पिता का, गुरुजनों का आशीर्वाद मिलेगा। धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। सामाजिक दायरा बढ़ेगा, समाज में अच्छी पहचान होगी। कार्य का अतिरिक्त भार आपके ऊपर होगा, तो ऐसे में कई बार मानसिक रूप से परेशान हो सकते हैं। शनि जो कि कर्मफलदाता ग्रह है, जो आपकी द्वारा की गई मेहनत, आपके द्वारा किए गए प्रयासों का फल आपको देंगे। तो ऐसे में निरंतर प्रयास करते रहें, जिसका परिणाम आने वाले समय में आपको मिलेगा। सूर्यदेव सिंह राशि में विराजमान है, यानी आपके नवम भाव में, और नौवें भाव के स्वामी हैं।
तो ऐसे में भाग्य का भरपूर साथ आपको मिलेगा। पेशेवर जीवन में अच्छा फायदा होगा। साथ ही इस दौरान दूसरों को प्रभावित करने में, प्रेरित करने में आप सक्षम होंगे। जो छात्र उच्च शिक्षा की तैयारी में लगे हैं या प्रतियोगी परीक्षा की तैयारियों में लगे हैं, उन्हें भी इस दौरान अच्छा मार्गदर्शन मिलेगा और आपके लिए सफलता भरा रास्ता होगा। परिवार का, भाई बहनों का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। नौवें भाव में बैठकर सूर्य की दृष्टि आपके तीसरे भाव पर होगी, जिसके परिणाम स्वरूप साहस और आत्मविश्वास बढ़ेगा, यानी समय काफी अनुकूल होगा। बात करें चंद्रमा और महत्वपूर्ण योगों के बारे में, तो यहां सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा आपके सप्तम भाव में गोचर करते हुए अष्टम, नवम भाव तक गोचर करेगा। महत्वपूर्ण योग इस सप्ताह में बनेंगे। 10, 11 और 12 सितंबर को सर्वार्थ सिद्धि योग होगा। 12 सितंबर को गज केसरी योग भी बनेगा। साथ ही 10 सितंबर को अजा एकादशी होगी, जो कि भगवान विष्णु को समर्पित होती है। इस दिन दो खास संयोग बनेंगे, रवि पुष्य योग और सर्वार्थ सिद्धि योग। तो ऐसे में इस दिन का महत्व और भी बढ़ जाता है। इस दिन भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की पूजा करने से धन धान्य में वृद्धि होती है, साथ ही सभी कष्ट दूर होंगे। 12 सितंबर को कृष्ण पक्ष का प्रदोष व्रत होगा, जो कि भगवान शिव को समर्पित होता है। साथ ही इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग और गज केसरी योग का निर्माण होगा। तो ऐसे में भगवान शिव और मां पार्वती की पूजा करने से आपके सभी कष्ट दूर होंगे और मन वांछित फल प्रदान होंगे। 13 सितंबर को मासिक शिवरात्रि होगी, जो कि भगवान शिव को समर्पित होती है, और 14 सितंबर को भाद्रपद अमावस्या होगी। इस दिन स्नान, दान, पुण्य आदि का महत्व होता है, जिससे पितृ खुश होते हैं और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है, जीवन में खुशहाली होती है। तो कुल मिलाकर यह सप्ताह आपके लिए काफी अच्छा साबित होगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।